जो सिनेमा है वो समाज का आइना होता है हम लोग बड़े हुए हैं सिनेमा देखकर और काफी इंफुलेंस करता है सिनेमा पिक्चर्स हमारी लाइफ में खासकर युवाओं की लाइफ में आजकल कुछ इस तरह की पिक्चरे आ रही है अगर आप कबीर से शुरू करें पुश्पा से शुरू करें और अभी एक अनिमल पिक्चर चल रही है मैं आपको कहनी पाऊंगी कि मेरे बेटी के साथ भी बहुत सारी बच्चियां थी जो कॉलिज में पढ़ती है सेकेंड यर में पढ़ती है आधी पिक्चर में उठके रोके चली गए कि इतनी आकिर हिंसा और इतना वॉयलेंस और महिलाओं के साथ डिस्रिस्पेक्ट को जस्टिफाई करना पिक्चरों के द्वारा मुझे लगता है कबीर में जिस तरह वो अपनी वाइफ को ट्रीट करता है और इस मूवी में जिस तरह से वाइफ को ट्रीट करता है और लोग पिक्चरों का इन वॉयलेंस का और गलत नेगिटिव रोल को हीरो की तरह पेश करने में हमारे आज के खासकर ग्यारवी और बारवी के बच्चे इनको रोल मॉडल मानने लगे हैं कई इस तरह की हिंसा हमें समाज में देखने को मिल रही है जो एक्जामपल और जो उधारन वो आजन वैली में यह इतिहास को एक गैंगवार में दो परिवारों की नफरत की लडाई में जिसका बेटा अपने बाप के प्यार के लिए मड़ता हुआ या बिल्कुल उसके लिए वो भी जस्टिफाय नहीं कर पाई है यह पिक्चर और उसमें वो सरयाम हॉस्टल में कॉले जस्टिफाय कर रहा है जहां तक आजन वैली का सवाल है सपापती जी हरी सिंग नलवा जो कमांडर इन चीफ ते सिक फॉस के जिनोंने मुगलों के खिलाब जिनोंने अंग्रेजों के खिलाब उनकी बढ़ती हुई सत्ता को रोकने के लिए लड़ाई लड़िती उनका बजाने का काम किया था इस उच ओटी के इतिहास को आप एक गैंगवार में आप उस गाने को बैग्राउंड में दिखा के जो हमारी धार्मे कास्ता को भी बहुत जैदा दर्द महसूस करवाता है गुरु गोबिन सिंग जी जो सिक्खों के दस्वें गुरु है वो जो कोश्ट पैदा करते हैं सर मेरा एक ही सवाल है 30 सेकेंड माइक ओन किजिए सर थांक्यू सर सेंसर बोर्ड ऐसी पिक्चरों को बढ़ावा कैसे दे रहा है और किस तरह से ऐसी पिक्चरे पास हो के आती है जो हमारे समाज के लिए बीमारी है ऐसी पिक्चरों का कोई भी स्था हमारे समाज में नहीं होना चाहिए बहुत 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 बहुत